जय हिंद दोस्तों, Kuldeep Singh here, welcome to the channel. हम लोग आज एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is the Sarthi series for HAS Mains and NT Mains. So guys, जैसे कि आपको पता है कि हमने सारथी सीरीज चलाई थी फॉर प्रीलिम्स फॉर नायब तहसीलदार, और इसे एच एस में भी जो है काफ़ी सारे बच्चों ने सराहा और बहुत सारी चीज़ें जो है वहाँ से उन्होंने कवर अप करी और जिससे उनको बेनिफिट ऑफकोर्स मिला होगा। एंड uh, हम लोग जो है मेंस के ऊपर भी, जैसे मैंने आपको कमिट किया था कि हम लोग मेंस के ऊपर भी कुछ लेके आएंगे, तो मेंस के ऊपर आज जो है मैं इस सेशन में बात करूंगा कि हमारा प्रोग्राम क्या रहने वाला है और किस तरह से आप उससे बेनिफिट उठा सकते हो गाइस, ठीक है जी। सो की पॉइंट जो यहाँ पे रहेंगे वो है कि आपका वैल्यू एडिशन करना है। That means कि हम लोग ट्राई uh, करेंगे कि आपका जो भी ऑलरेडी Information आपके पास है वो जो है आप उसे यूज़ कर सको। Then will also try to provide कि which are the most important areas, most important questions क्या हो सकते हैं। And obviously we are going to give you answer writing practice, because answer writing practice के बिना आप जो है अच्छी प्रेजेंटेशन नहीं करोगे और अच्छे मार्क्स नहीं लेके आ सकते। सो चलिए फटाफट से सीरीज को हम लोग करते हैं स्टार्ट। एंड स्टार्ट करने से पहले गाइज हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड जरूर करिए। साथ ही मेंस के रिगार्डिंग जो भी कंटेंट हम लोग डालेंगे this will be available in in our application. So वहाँ पे आपको जो है ये सारा कंटेंट देखने को मिल जाएगा। एनीवे, सो इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को हम लोगों ने दो ब्रॉड टॉपिक्स में डिवाइड कर रखा है। पहला है आपकी जो जीएस के टॉपिक्स है जो आपको GS paper one, paper two and paper three में मिलने वाले हैं। एंड then second जो एरिया होगा आपका that will be on specifically on Himachal GK, जो कि आपको again GS paper one, paper two and paper three में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है जी। तो मैं आपको ब्रॉड जीएस के टॉपिक्स बताया था कौन कौन से हम लोग कवर करने वाले हैं। हम लोग आर्ट एंड कल्चर कवर करेंगे, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है, फ्रीडम स्ट्रगल से वर्ल्ड हिस्ट्री कवर करेंगे, disaster management, geography of India, Indian society, social justice, governance and Gandhian thoughts करेंगे हम लोग, and finally ethics and integrity. So ये जो है आपका this is GS paper one, paper one का टॉपिक बनता है आपका, और ऑलमोस्ट जैसे कि अगेन अराउंड सिक्सटी सिक्स परसेंट जो पेपर है वो पेपर वन का वो यहीं से रहने वाला है। So we will be covering these GS topics. Second जो कवरेज होगा this will be of GS two and GS three, जिसमें कि Indian polity, governance, public issues, public policies, international relations होंगे आपके। Then उसके बाद इंडियन इकोनॉमी, एंड then उसके बाद आपका you will also have economic organisation, science and technology, biodiversity and environmental protection. इसके ऊपर आपको क्वेश्चन मिलेंगे which form your GS two and your GS three guys. So यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम लोग इसको जो है क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में लेंगे। मैं आपको चलो इस प्रोग्राम के और डिटेल देने वाला हूँ, लाइक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में रहेगा। सो हर ये टॉपिक्स को हम लोग जो है क्वेश्चन एंड आंसर्स के फॉर्म में जो है कवर करेंगे। कुछ क्वेश्चंस हम आपको देंगे अलॉन्ग विद मॉडल आंसर्स आपके साथ डिस्कस करेंगे इन these sessions, and कुछ जो है वहाँ हम आपको घर से लिखने के लिए देंगे सो that आप वहाँ पे प्रैक्टिस कर सको, और ये सारे के सारे जो है डीपली एनालाइज करके दिए जाएंगे सो that हम लोग मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को ही ट्राई करें हिट करने की, और ये क्वेश्चन जो है आपके मेंस एग्जामिनेशन में जैसे HPAS Mains आने वाला है उसमें आपको जो है देखने को मिल जाए।
उसके बाद हिमाचल जीके के टॉपिक्स रहेंगे। So again paper one, paper two, paper three के टॉपिक्स हैं आपके हिमाचल प्रदेश की सोसाइटी, कल्चर, हिस्ट्री, इसके ऊपर क्वेश्चन मिलेंगे, ज्योग्राफी के ऊपर क्वेश्चन मिलेंगे, रीऑर्गेनाइजेशन पॉलिटिक्स के ऊपर क्वेश्चन मिलेंगे, cyber crime, drug menace and tribal welfare administration के ऊपर क्वेश्चन मिलेंगे आपको, इकोनॉमी ऑफ हिमाचल प्रदेश, इसके ऊपर हमने क्वेश्चन देने हैं आपको। देन टेक्नोलॉजिकल इनिशिएटिव जो कि हिमाचल प्रदेश में लिए जा रहे हैं या टूरिज्म पॉलिसी जो कि हिमाचल प्रदेश में चल रही है, इसका पोटेंशियल इनिशिएटिव, ये सारी चीज़ें हम लोग लेंगे, which forms your all the G S three paper. और इसमें जो है एचपी का जो थर्टी थ्री परसेंट पोर्शन है, this will be covered. Already Kritika ma'am ने जो है बलोखरा सीरीज में मेन से काफ़ी सारे एस्पेक्ट कवर किए हुए हैं, बट इसके अलावा जो है इन्हें क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में along with model answers and along with आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ जो है इसको हम यहाँ पे कवर करवाएंगे। So which will be a great value addition for you people. इसके साथ साथ जो है एस्से के सेशंस भी हम लोग लेंगे यहाँ पे। I will be personally guiding you for the essay sessions. I will be putting up multiple videos जहाँ पे हम लोग एसेज को डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी पिछले साल मैंने पांच वीडियोस ली हैं, पांच या छः वीडियोस हैं कि आपको एसे कैसे लिखना है। उसमें उसके बाद मैंने आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी दिए थे आपको, और वहाँ से जो है आपको अगेन चार क्वेश्चन सीधे सीधे देखने को मिले थे। पिछले साल की जो है आ, आ, मेरी प्लेलिस्ट में चले जाना एसे के, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, मैं एसे के डिटेल बेसिक्स नहीं आपको समझाऊंगा, बेसिक वो वीडियो में ऑलरेडी अवेलेबल है, आई बटन में आ भी रही होगी। इसके अलावा जो है मैं आपको यहाँ पे क्या दूंगा, मैं आपको एसेज दूंगा, कुछ एसेज को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा एंड then कुछ एसेज को जो है मैं आपको आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा, सो that again हम लोग वही जितने ज़्यादा एक्सपेक्टेड या जितने इंपॉर्टेंट एरिया से हम लोग क्वेश्चन निकाल सके वहाँ से निकालने की कोशिश करेंगे। ये प्रोग्राम का मैं डिटेल आपको बता देता हूँ गाइस कैसे चलेगा ये प्रोग्राम। अगेन हम लोग फॉर्मेट की मैं बात करूँ तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, हर एक टॉपिक में मोस्ट एक्सपेक्टेड एरियाज देखेंगे कि कौन से एरिया से क्वेश्चन निकल के आ सकता है और उस एरिया से क्वेश्चंस को जो है हम लोग then क्या करेंगे, आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट पे देंगे। ये एक्सपेक्टेड एरियाज हम लोग आपके साथ डिस्कस भी करेंगे। देन उसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में जो है आपके साथ क्वेश्चंस लेंगे। फॉर इंस्टेंस एक लेटर से एक सेशन के अंदर हम लोग जो है दो क्वेश्चन आपको जो है along with model answers discuss करेंगे, प्लस आपको चार से पांच क्वेश्चन जो है घर से लिखने के लिए देंगे। और सिर्फ लिखने के लिए नहीं देंगे, हम उसको साथ साथ में क्या करेंगे, वैल्यूएशन भी करेंगे। आपके पास ये नंबर है, इस नंबर को सेव कर लीजिए। इस नंबर में आपको जो है जो भी आप आंसर्स लिखोगे आप उनको यहाँ पे व्हाट्सएप करके डालिए और वहाँ पे हम लोग आपको इसको चेक करके प्रॉपर जो है डिटेल वॉइस नोट के साथ देंगे। ठीक है जी। So this is going to be the program for next one and half months for H S and then उसके बाद हम एनटी में से कंटिन्यू करने वाले हैं। So we are going to write a lot of answers. देखिए I have been very vocal कि भाई अगर आपको मेंस निकालना है तो उसके अंदर आपको आंसर राइटिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड इवेल्युएशन करनी ज़रूरी है। So we are going to give you evaluation, we are give you we are going to give you model answers and structure of the answer, and we are going to cover और G S one, G S two, G S three, both आपका general GK as well as Himachal GK and your essay program also. And all of this, let me tell you guys, there is no fees for it. All of this is going to be free of cost and आप जो है यहाँ पे फ्रीली आंसर राइट कर सकते हैं and we will be very very happy अगर आपका जो है थोड़ा बहुत भी वैल्यू एडिशन हम लोग यहाँ पे कर पाएँ। So this is completely free of cost, we are not charging anything for it. This is just for the community that we are doing.
So I want you people to be as active as possible. जितना ज़्यादा आप इनिशिएटिव में पार्टिसिपेशन करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा लगेगा हम लोगों को। Our teachers are ready to evaluate your answers. Again, जितने अच्छे आप आंसर लिख के देंगे उतना ही वो मोटिवेटेड रहेंगे कि आपको और ज़्यादा बेटर पुश करें और ज़्यादा जो है आपकी करेक्शंस निकाल के लेके आएँ। Again, so those people who are writing HAS Mains, वो तो ये काम कर ही रहे हैं, या फिर जो एनटी का मेंस लिख रहे हैं वो तो ये काम करें ही करें, बट दोज हु किसी ना किसी वजह से अपना पेपर को क्रैक नहीं कर पाए, I want them to also write the answers. See, ध्यान से सुनिए इसको कि अभी आपका जो टाइम है वो मेंस मोड में रहने का टाइम है। अभी आपका मेंस के सिलेबस को कवर करना, आंसर राइटिंग करना, एसे का मॉड्यूल, ऑप्शनल के मॉड्यूल, इनको कवर करने का टाइम है। सो जो लोग कुछ मार्क्स रह भी गए हैं एनटी में या फिर एचएस में, वो लोग भी आंसर राइटिंग के ऊपर फोकस करो, वो लोग भी जो है इस प्रोग्राम को ज्वाइन करो, क्योंकि आप अगले साल जो है मेंस में बैठोगे। अगले साल मेंस में बैठने के लिए आपके पास ये प्रैक्टिस होनी चाहिए। अभी से करोगे तो आप धीरे-धीरे अपनी जो है इस क्वालिटी को बिल्ड कर पाओगे। I want all of you, those who are listening to it, both who are writing mains and those who are not writing mains also, to attempt and to be participate, uh, to, to participate in this particular program, guys. ठीक है जी। So this is the number, save the number. यहाँ पे जो है आपको अपने आंसर को लिख के भेजना है and then we are going to start with our first video, वो जो है जल्दी आने वाली है। सो गाइज अगेन, uh, जो लोग भी लिख रहे हैं उनके साथ शेयर जरूर कीजिए। That is it for this particular session. I hope you got my point and I hope you will be participating. So thank you very much, all the very best guys, and bye bye.